नमस्कार दोस्तों, जय महाकाल। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपकी राशि के महाराशि फल के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, आने वाले अगले 48 घंटों के अंदर आपके ग्रह की स्थिति बदलने वाली है और दोस्तों बड़े ही अच्छे योग बन रहे हैं। दोस्तों, इनका असर आपकी राशि पर बड़ा गहरा पड़ने वाला है और आपको काफ़ी चीज़ों को लेकर के सावधान रहने की आवश्यकता है। ये भी इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। और दोस्तों, आपको बता दें कि बड़े-बड़े कार्य आपके लिए भाग्यशाली होने वाले हैं। इसके साथ ही दोस्तों, आपके ग्रह गोचर के आधार पर बड़े ही खास परिवर्तन अब नज़र आ रहे हैं। और दोस्तों, आपको बता दें कि कई बार आप बहुत सारे लोगों से मिलते हैं, लेकिन आप ये पहचान नहीं पाते कि कौन से लोग आपके दुश्मन हैं, क्या आपके लिए अच्छा है, क्या आपके लिए बुरा है, क्या आपको करना चाहिए, क्या आपको नहीं करना चाहिए। दोस्तों, आपके जीवन काल के सारे पोल इस वीडियो में खोल देंगे। बस दोस्तों, हम आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं कि आप आज की इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, क्योंकि दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि कितनी ही बड़ी वीडियो बड़ी ही मेहनत करके हम आपको निर्मित करवाते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में बड़ी मेहनत लगती है। अगर आप इसे शुरू से लेकर अंत तक देख लेंगे और इस ज्ञान को आप प्राप्त कर लेंगे तो दोस्तों हमारी भी मेहनत, हमारी भी पुण्य का दाना बढ़ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा। दोस्तों, हम आपको ये बात भी बता दें कि आज की इस वीडियो में जो बातें आपको पता चलने वाली हैं, इन बातों को आपको किसी और के साथ बिल्कुल भी शेयर नहीं करना है। और इसके साथ ही बता दें कि आप वीडियो को बिल्कुल ही शांत होकर अकेले में देखें। दोस्तों, उससे पहले जो भी शिव के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, दोस्तों वीडियो को एक लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में सच्चे हृदय से जय शिव शंकर ज़रूर लिख दें। महाकाल का, सच्चे शिव शंकर का आपको आशीर्वाद प्राप्त होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को प्रारंभ करते हैं हर हर महादेव के साथ में। दोस्तों, कभी-कभार ऐसा होता है कि आप खुद की खोज में बहुत ही दूर निकल जाते हैं। कई बार आप इसमें सफल होते हैं और कई बार इसमें असफल भी होते हैं, लेकिन जीवन में आपको प्रयास करते रहना चाहिए, क्योंकि दोस्तों भला उसी का होता है जो खुद का भला करना चाहता है, क्योंकि भगवान भी फल तब देता है जब आपने कोई कर्म किया हो। देखिए दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि बैठे बिठाए आपको सब कुछ मिल जाए तो ऐसा तो मुमकिन नहीं है। इसलिए आपको अपने कार्य क्षेत्र में, अपने पारिवारिक जीवन में, अपने सामाजिक, आर्थिक सभी दृष्टिकोण से आपको कार्य करने की आवश्यकता है। तभी दोस्तों आपको सुख फल की प्राप्ति होगी और ईश्वर आपके साथ में रहेगा। जीवन में कभी दुख होता है तो कभी सुख होता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो गोचर बन रहा है वो महादेव की कृपा आपके जीवन काल में प्राप्त करवाने वाला है। दोस्तों, आप अपने अतीत में अगर कोई बहुत बड़ी गलती की है तो यहाँ पर आपको सुधारने का मौका मिल रहा है।
जिनका आप अपने जीवन काल में अपने हाथों से अपनी किस्मत बदल सकते हैं। और साथ में दोस्तों, जिन व्यक्तियों को दोस्तों आपकी खुशी देखी नहीं जाती है, उनके जीवन की ओर से दोस्तों आपके लिए कोई बहुत ही बड़ी नोकझोंक हो सकती है। तो जितना हो सके दोस्तों आप उन व्यक्तियों से दूरी बना लें जो व्यक्तियों से आपको लगता है कि ये आपके लिए बहुत ही खतरनाक स्थितियां उत्पन्न कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों ऐसे लोगों से आपका दूर रहना बेहतर ही है जो लोग आपके मुंह पर आपकर होते हैं और पीछे आपकी बुराई करते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि ज़्यादा आपको अपनी इच्छा पूर्ति के हिसाब से ही अपना धन व्यय करना है, लेकिन दोस्तों अधिक धन व्यय ना हो इस बात का आपको खास ध्यान रखना है और अपनी आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए अधिक प्रयास करने की आवश्यकता है। कभी-कभार दोस्तों आपकी कही हुई बात किसी को आहत कर सकती है। अनावश्यक यात्रा से आपको परहेज रखना होगा। बिजनेस में किसी नए कार्य को लिया गया प्रयास आपके लिए सफल रहने वाला है। अच्छे ऑर्डर आपको मिलेंगे। ज़रूरी मीटिंग में भी आपको आमंत्रित किया जा सकता है। दोस्तों दिन का अधिकतर जो समय है वो परिवारजनों के साथ में आप बिताने वाले हैं। घर में सुकून और शांति का वातावरण रहने वाला है। प्रतिभा और योग्यता का भी आप पर पॉजिटिव इफेक्ट पड़ने वाला है। दोस्तों आपको बता दें कि जहां पर भी आपको लगता है कि आपका आदर सम्मान नहीं होता है, वहां से आप अभी तुरंत ही हट जाइए। दोस्तों ये आपके लिए बेहतर रहेगा। इसके साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि यदि आपके दुख का कारण आपको पता चल चुका है तो आप उसे दूर करने की कोशिश कीजिए। दोस्तों दुखी होने के सबसे ज़्यादा कारण यही होता है कि जो लोग प्यार में धोखा खा जाते हैं वो लोग डिप्रेशन में दुखी रहते हैं। प्यार ऐसी चीज़ है, यदि आपको अपना मनचाहा प्रेमी मिल जाए तो आपको लगता है कि आपने पूरी दुनिया जीत ली है, और यदि किसी कारणवश आपका प्रेमी आपसे बिछड़ जाता है तो आपको ऐसा महसूस होता है कि दुनिया की सबसे बड़ी दुखी यानी कि सबसे बड़ी तकलीफ सिर्फ आप ही को मिली है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है, क्योंकि जो चीज़ ईश्वर ने आपको दी है आपकी सही के लिए, वहीं दोस्तों ईश्वर आपसे छीन भी ले सकता है। एक बात आप ध्यान रखिएगा कि भगवान ऊपर से जोड़ी बनाकर भेजता है और इनमें हमारा कोई भी कंट्रोल नहीं होता है, नियंत्रण होता ही नहीं है। दोस्तों यदि आपके नसीब में वह व्यक्ति लिखा ही नहीं है तो फिर उसके पीछे भागने से या फिर उसके लिए रोने पर क्या फ़ायदा होगा। हम मानते हैं दोस्तों यदि आपको प्यार में धोखा मिल जाए या फिर आपको मन चाहा साथी नहीं मिल पाता है तो आपको बहुत ही ज़्यादा दुख होता है, तकलीफ़ होती है। लेकिन दोस्तों आपको इस दुख को मात दे करके आगे बढ़ना होगा, क्योंकि जीवन हमेशा चलते रहना चाहिए। यदि आप किसी के बारे में बार-बार सोचेंगे, बार-बार डिप्रेस्ड होंगे तो आपका जीवन रुक जाएगा और दोस्तों ईश्वर ने आपको इस काम के लिए नहीं भेजा है।
दोस्तों, आपको बता दें कि आपको भगवान से शुक्रिया अदा करना चाहिए कि कुछ भी बुरा होने से पहले आपको उनसे दूर होना पड़ा। दोस्तों, हम इस बात को समझते हैं कि शुरुआत में आपको बहुत ही ज़्यादा दुखद तकलीफ़ का सामना करना पड़ा होगा, लेकिन समय के साथ साथ एक घाव भर जाता है। आपको केवल अपने आप को संभालना आना चाहिए और अपनी सेहत का भरपूर ध्यान रखना होगा। दोस्तों, आगे बढ़ते रहना है, पीछे मुड़ के मत देखिए। समय के साथ साथ सब कुछ सही हो जाता है। समय के साथ दोस्तों सब कुछ बदल जाता है। और दोस्तों, आपके जीवन में बहुत प्यार करने वाला व्यक्ति आपको ज़रूर मिलेगा, बस आपको थोड़ी संयम रखने की आवश्यकता है। इसके साथ ही दोस्तों, आपको बता दें कि दुखी रहने का ये भी एक बहुत बड़ा कारण होता है जो लोगों को डिप्रेशन की बीमारी होती है, क्योंकि दोस्तों डिप्रेशन एक ऐसी बीमारी है जिसमें इंसान कितने भी हंसी मजाक कर ले, माहौल में रह ले, लेकिन दोस्तों उसके बाद भी उनका मन बहुत उदास रहता है, दुखी रहता है। यदि वह यदि आपको बहुत समय से डिप्रेशन की प्रॉब्लम हो तो दोस्तों आप किसी अच्छे साइकोलॉजिस्ट के पास में जा सकते हैं और वहाँ पर आपको अपना उपचार करवाने की आवश्यकता होगी। दोस्तों, यदि आप डिप्रेशन की प्रॉब्लम है तो, तो आप इनको इग्नोर बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि दोस्तों ये छोटी-छोटी समस्या ही बड़ी समस्या बन जाती है। और दोस्तों, ईश्वर ने आपको किसी अच्छे काम के लिए भेजा है, ये आपको हमेशा याद रखना होगा। तो दोस्तों, आशा करते हैं कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और अंत तक जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।